हेलो एवरीवन, मैंने आप लोगों को कहा कि रिस्पॉन्स आंसर की आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेनी है। अब यहाँ पे जो आंसर की है, अगर आप लोग पोर्टल वगैरह आप लोग चेकआउट करते हो, प्रोविजनल आंसर की जो आनी चाहिए वो यहाँ पे अभी नहीं आई है। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को दूसरी अपडेट दे दूँ, प्रोविजनल आंसर की जब आप नीचे आते हो लॉगिन करना है सबसे पहले आपको अपना पोर्टल, उसी के बाद पहले आपको अपनी रिस्पॉन्स आंसर की डाउनलोड कर लेनी है। Then इसके बाद यहाँ पे आप जब क्लिक करोगे व्यू चैलेंज और आंसर की पे, तो यहाँ पे क्लिक कर देना। अब मैं ऐसा यहाँ पे इसलिए दिखा रहा हूँ, देखो अगर प्रोविजनल आंसर की वेबसाइट पे शो हो जाती है तो आप उसे चेकआउट कर ले, वहाँ से भी कर सकते हो और यहाँ से भी आप लोग चेकआउट करके देख सकते हो अपनी आंसर की को, ठीक है। ये भी एक बेटर ऑप्शन है। अब मैं दोबारा से एक और वीडियो बनाऊंगा, ये बहुत सारी वीडियो मैं नहीं बनाता, ठीक है। आपको बस डायरेक्टली मैं समझा देता हूँ जो आप समझ जाओगे, इतने समझदार आप लोग हो, ठीक है। बेसिकली मैं नीचे आता हूँ कि आपको किस तरीके से चेकआउट करना है। आप लोग यहाँ पे देखो, पहली चीज़ यहाँ पे जैसे मेंशन है, यहाँ पे अब ये है क्या, जैसे यहाँ पे ये आपका हो गया कि पेपर वगैरह का भी क्या है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट चीज़ है क्वेश्चन आईडी। क्वेश्चन आईडी है क्या? क्वेश्चन आईडी जब आप लोग आते हो, क्योंकि सबसे पहले मैंने कहा, आपसे पहले मैंने आप लोगों को कहा कि आपको अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेना है। देखो जब आप क्वेश्चन नंबर वन पे आते हो तो यहाँ पे आप लोग देखो आपको कैसे चेकआउट करना है। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो क्वेश्चन आईडी, यानी जो आपका क्वेश्चन नंबर वन है उसकी आईडी ये है, ठीक है, six eight zero one nine one nine seven five two. तो अगर आपको इस क्वेश्चन को चेकआउट करना है तो कैसे चेक करा, कैसे चेकआउट करोगे, तो वहाँ पे जाना। अब जैसे मैंने यहाँ पे देखा, यहाँ पे है छः सौ अस्सी और उन्नीस, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोबारा ऐसे आ जाता हूँ, अब यहाँ पे छः सौ उन्नीस, उन्नीस हो गया यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे छः सौ निन्यानवे है, लेकिन हमें चेकआउट कौन सा करना है, अ, अब यहाँ पे जैसे मैं थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेता हूँ क्योंकि वहाँ पे सात सौ बावन मेंशन है लास्ट में। यहाँ पे अभी हम सात सौ बावन पे आते हैं, नीचे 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 नीचे, तो ये आपका आ गया छः सौ उन्नीस उन्नीस सात सौ बावन। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन की आईडी थी, ठीक है। ये हमारा पहला क्वेश्चन। आप लोग ये मत सोचना कि मेरा पहला क्वेश्चन है तो सबसे ऊपर है, ऐसा नहीं चेकआउट करना, क्वेश्चन आईडी देख कर ही चेकआउट करना है। अब क्वेश्चन आईडी जब आप लोग देखोगे तो इसके साइड में ये करेक्ट ऑप्शन मेंशन है, ये जो है आपका करेक्ट ऑप्शन है, जैसे टू है वन है तो करेक्ट ऑप्शन इसमें बी है। अब आप वापस से आ जाओ अपने क्वेश्चन पेपर पे, मतलब जो आपकी रिस्पॉन्स आंसर शीट है, तो इसमें आपने क्या चूज़ किया था, क्वेश्चन नंबर टू चूज़ किया था, और यहाँ पे जो राइट आंसर है वो ऑप्शन टू ही था। तो आपके यहाँ पे चार नंबर यहाँ पे प्लस हो गया, तो यहाँ पे आपको मार्क्स मिल गए चार नंबर। दूसरा क्वेश्चन आपको इसी तरीके से चेकआउट करना है, लेकिन दूसरा क्वेश्चन जैसे यहाँ पे इसने नो रिस्पॉन्स, यहाँ पे यानी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो यहाँ पे इसके जीरो मार्क्स रहेंगे, कोई नंबर नहीं मिलेगा। अगर आप इसे चेकआउट करना चाहते हो कि राइट आंसर क्या था तो चेकआउट कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे बेटर है कि मैं वो चेकआउट करूँ जो मैंने दे रखी है रिस्पॉन्स, ठीक है। तो इस तरीके से चेकआउट करना है। अब जैसे यहाँ पे अगर मैं देखूँ इस क्वेश्चन की आईडी क्या है, छः सौ अस्सी उन्नीस उन्नीस सात सौ सत्ताईस लास्ट में मेंशन है। वापस से मैं आ जाता हूँ, जो मेरी आपकी जो यहाँ पे प्रोविजनल आंसर की वो क्या है, सात सौ उन्नीस। तो फिर अभी लास्ट में देखो सात सौ उन्नीस कौन सा है। इस तरीके से आपको चेकआउट करना है, क्योंकि ये मत सोचना कि क्वेश्चन नंबर वन है तो वो सबसे ऊपर होगा, ऐसा नहीं है। अब जैसे यहाँ पे सात सौ उन्नीस नंबर, यहाँ पे क्वेश्चन आईडी कहाँ है, सात सौ की सात सौ अट्ठारह, सात सौ उन्नीस आ गई, छः सौ अस्सी उन्नीस उन्नीस सात सौ उन्नीस, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो करेक्ट ऑप्शन है वो फोर है, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे देखो मेंशन है फोर नंबर। अब इस फोर नंबर को आप वापस आओ, आपने क्या चूज़ किया था वो देखो यहाँ पे आके कि आपने यहाँ पे चूज़ किया है क्वेश्चन नंबर टू। अब ये आपने जो चूज़ किया है क्वेश्चन नंबर टू चूज़ करा था, मतलब ऑप्शन नंबर टू चूज़ किया था, तो यहाँ पे आपके जो है चार नंबर माइनस हो गए, आपको यहाँ पे कोई मार्क्स नहीं मिलेगा और प्लस एक नंबर आपका नेगेटिव मार्किंग में जाएगा, तो टोटल पाँच नंबर यहाँ पे आपके ख़त्म हो गए। क्यों? क्योंकि एक तो चार नंबर आपको कोई मार्क्स नहीं है, ठीक है, कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, प्लस एक नेगेटिव मार्किंग भी जाएगी और ये माइनस में हो गया, ठीक है, तो माइनस पाँच हो जाएंगे यहाँ पे, ये ध्यान रखना। तो इस तरीके से आपको पूरा चेकआउट करना है। सॉरी यहाँ पे छः सौ सत्ताईस था, मैंने उन्नीस का चेकआउट करा है ना, रुको एक बार मैं वापस आया तो छः सौ सत्ताईस का क्या है, लेकिन अगर इस तरीके से चेकआउट करना है, मैं नीचे आया तो फिर भी छः सौ सत्ताईस का ऑप्शन नंबर टू है, सॉरी, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू ही है गाइज, इसका राइट आंसर सही था, ठीक है। तो इसने चूज़ किया था क्वेश्चन नंबर टू, तो इसका यहाँ पे हो गया प्लस यहाँ पे चार, ठीक है, तो यानी इसके आठ नंबर अभी तक बन गए। अब आप जब नीचे आओगे, थोड़ा सा और नीचे आते हैं हम, जैसे हो सकता है कुछ तो गलत करा हो इसने यार, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैं आ जाता हूँ, क्वेश्चन नंबर बारह है और इसकी आईडी क्या है लास्ट में छः सौ अस्सी उन्नीस सात सौ तेईस। अब लास्ट में जब आप आते हो सात सौ तेईस के नीचे, तो यहाँ पे हम देखते हैं थोड़ा सा सात सौ चौबीस, सात सौ तेईस यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन। इसने क्या चूज़ करा था, आप अपनी रिस्पॉन्स आंसर की पे आओ, जैसे इसने चूज़ करा था क्वेश्चन नंबर वन, फिर यहाँ पे इसका ये भी सही है, ठीक है। लेकिन नो इशू, देखो हो सकता है अगर आपका कुछ गलत हो, जैसे यहाँ पे हो सकता है आपने चूज़ कर दिया हो वन और लेकिन जो आंसर की में जो मेंशन है वो नंबर है टू, ठीक है, फिर वो देखो आपके नंबर यहाँ पे कट जाएंगे, चार नंबर क्वेश्चन नंबर हो जाएगा माइनस यहाँ पे, ठीक है, आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे आपका एक नेगेटिव मार्किंग में भी नंबर चले जाएगा, ये ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बता दूँ, अगर आपको लगता है फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के ज़रिए और समझा देता हूँ। अब जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, मतलब ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन है कि ऑप्शन नंबर वन जो है राइट, और आपको लगता है नहीं भैया जो यहाँ पे ऑप्शन नंबर, जैसे यहाँ पे मैं मान लेता हूँ ये वाला है, ठीक है, हालांकि मैंने क्वेश्चन आईडी वो ये वाली है, लेकिन इसका राइट आंसर है, तो इस वजह से मैं थोड़ा सा आपको दूसरा समझा रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे इसका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर चार है, अब आपको लगता है नहीं जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन होना चाहिए वो राइट आंसर है, और जो मैंने किताब में पढ़ा, जो भी ऑफिशियल मेरी किताबें थी उसमें भी ऑप्शन नंबर तीन ही होना चाहिए उन बुक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अब आप लोग यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे आप आओगे और यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट करोगे कि ये ऑप्शन नंबर तीन जो है वो राइट आंसर है, ठीक है। जब ये राइट आंसर है आप लोग इस पर क्लिक करोगे, then इसके नीचे सबसे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे आओगे जब यहाँ पे आप लोगों को बेसिकली यहाँ पे अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है सपोर्टिंग, तो आप लोग एक सिंगल पीडीएफ में उस सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को लगा सकते हो कि ये वाला राइट आंसर होना चाहिए, मैंने यहाँ से पढ़ा है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि एनटीए का आंसर कोई गलत है, ठीक है, तो यहाँ पे जब आप सबमिट कर दोगे, then इसके बाद सबमिट एंड रिव्यू पे क्लिक क्लेम करके करोगे, then इसके बाद आपको दो सौ रुपये पेमेंट कर देनी है और आंसर की जो है आपकी चैलेंज हो जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसीजर होता है आपको प्रोविजनल आंसर की।
ये पूरा प्रोसीजर होता है प्रोविजनल आंसर की और रिस्पॉन्स आंसर की को किस तरीके से चेकआउट करते हैं। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि प्रोविजनल आंसर की को रिस्पॉन्स आंसर की से मैच करो। Then अगर आपको कोई लगता है कि मेरा ऑप्शन जो है वो एकदम राइट होना चाहिए, एनटीए का ऑप्शन गलत दे रखा है, तो आप लोग आंसर को चैलेंज भी कर सकते हो। चैलेंज की फ़ीस मैंने बता दी आपकी दो सौ रुपये है। लास्ट डेट जो है मे बी सात अप्रैल है। आप एक बार लास्ट ईयर मतलब जो मेरी पहले वाली वीडियो रिस्पॉन्स आंसर की वाली उसे चेकआउट कर लेना, उसमें मैंने डेट एग्जैक्ट बता रखी है और टाइम बता रखा है कि लास्ट टाइम कितना है, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप लोग कर सकते हो। और I hope आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ रहा एक बार आखिरी बार समझा देता हूँ। अब जैसे वो आखिरी बार मैं रिस्पॉन्स आंसर की पे आ जाता हूँ कि मेरे को चेकआउट करना है, फॉर एन एग्जाम्पल वो है ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस है और इसकी क्वेश्चन आईडी साढ़े सात सौ लास्ट में छः सौ अस्सी उन्नीस, ठीक है। तो छः सौ अस्सी उन्नीस सात सौ पचास है। आओ यहाँ पे छः सौ अस्सी उन्नीस सात सौ पचास पे जब मैं आता हूँ यहाँ पे, तो मैं थोड़ा सा नीचे ऊपर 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 सात सौ साठ तक आ गए हम, पचास तक, पचास है ना, हाँ, तो यहाँ पे छः सौ पचास हो गया और करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर टू। अब मैं वापस आता हूँ यहाँ पे अपनी रिस्पॉन्स आंसर की पे, मैंने क्या रिस्पॉन्स दिया था क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर टू, तो इसका ये भी राइट आंसर है, तो मैं भी इसका ज़्यादातर राइट आंसर है, ठीक है। अब मुझे अभी तक रॉन्ग नहीं मिला, तो ये इस तरीके से आपको चेकआउट करना है, ठीक है। और बाकी है आप लोग नेगेटिव मार्क कर देना अगर आपको लगता है, मतलब अगर आपका आंसर गलत आता है, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा चेकआउट होता है। मैंने आप लोगों को बता दिया आंसर की भी कैसे चैलेंज चैलेंज करनी है। बाकी अगर आप लोग की कोई क्वेरी रहेगी तो आप मुझे इंस्टा और WhatsApp Message कर सकते हो, ठीक है। तो प्रोविजनल आंसर की आप लोग अपनी डाउनलोड कर लो। और मैं दोबारा बता रहा हूँ आप लोगों की जो है ये आंसर की कैसे चेकआउट करनी है। बैक आ जाओ, बैक आओगे जब सबसे नीचे आओगे तो इस पर क्लिक करोगे ये ये पोर्टल आ जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से इस बार इन्होंने स्टूडेंट्स को जो है अलग अलग नहीं भेजा, एक ही इस पिछले साल क्या होता था कि एक ही पीडीएफ में सारी चीज़ें होती थी, सारी आंसर की होती थी, लेकिन इस बार इन्होंने पोर्टल पर ही बता रखा है, ठीक है, कि आप इस तरीके से चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर अपडेट होगा कोई तो मैं आप लोगों को व्हाट्सअप कर दूँगा, लेकिन अब मैं दोबारा दोबारा से समझाऊंगा नहीं। आप अगर समझना चाहते हो तो दोबारा से वीडियो को दोबारा देख सकते हो, ठीक है। अब मैं दूसरी वीडियो नहीं बना सकता क्योंकि मैंने ऑलरेडी समझा दिया है। पीडीएफ आती है अगर दोबारा आंसर की, की तो मैं आप लोगों को व्हाट्सएप पे और इंस्टा और टेलीग्राम पे भेज दूँगा, सो don't worry, ठीक है। बाकी क्वेरी रहेगी तो आप मुझे व्हाट्सएप और इंस्टा मैसेज दोनों कर सकते हो, ये आपकी चॉइस है।